हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina atharba channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज मैं आपके साथ कुछ मतलब मेरा बातें शेयर कर रही हूँ, मन की बातें। तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए तो आप लोग को भी थोड़ा सा भरोसा मिलेगा जे नहीं धीरे धीरे हमारा बच्चा कहाँ तक पहुँच सकता है। तो अभी Atharba की जो लेवल है वो हिसाब से अभी Atharba कहाँ पहुँचा है तो वही मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखेंगे और अगर अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये जो बात आज मैं शेयर करने जा रही हूँ Atharba को स्कूल से मतलब टीचर से जो बातें, टीचर ने जो बातें बताया स्कूल से, जो पीटीएम होता है पेरेंट्स मीटिंग, तो उसमें मैंने गया, स्कूल से क्या शिकायत आया, क्या अच्छा रिज़ल्ट आया या बुरा रिज़ल्ट आया, वो अगर आपको जानना है तो गार्जियन मीटिंग की टीचर के साथ मेरा क्या मीटिंग था, क्या हुआ था, क्या बताया टीचर ने मुझे, वो मैं शेयर कर रही हूँ। तो आप लोग ज़रूर देखिए वीडियो, तो आप लोग को भी थोड़ा सा भरोसा मिलेगा जे नहीं हमारा बच्चा भी आगे जाके कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, तो आपको भी अंदर हिम्मत आ जाएगा। तो इसलिए मैं हर एक चीज़ें आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो सैटरडे को पीटीएम था Atharba की, तो मैंने गया, Atharba को घर पे छोड़ के गया था। तो मैम ने मुझे देख के इतना खुश हो गया, उसको क्लास टीचर चेंज हो गया, पहले एक था अभी दूसरा क्लास टीचर है। तो क्लास टीचर जब भी सारे पेरेंट्स की बच्चे के बारे में एक के बाद एक, एक के बाद एक बुलाता है, जो आगे जाता है पहले उसका टर्न होता है। तो मैं बैठी हुई थी, चार पेरेंट्स के बाद मेरा टर्न था, तो मुझे बुलाया। तो मैंने पूछा टीचर से जे Atharba की, मतलब ये नहीं पूछा Atharba पढ़ाई में कैसे है, क्या करता है नहीं करता है। मैंने मैम से पूछा Atharba की बिहेवियर प्रॉब्लम कैसे है, मतलब वो स्कूल में आके कैसे रहता है, ठीक ठाक रहता है या बदतमीजी करता है, हाइपर होता है या भागता है या सीटिंग में कोई प्रॉब्लम है, तो ऐसे पूछा। मैम ने बोला है जे मैम आप टेंशन मत करो, Atharba बिल्कुल परफेक्ट है, Atharba नॉर्मल बच्चों से भी अच्छा है। नॉर्मल बच्चा फिर भी बदतमीजी करता है, लेकिन Atharba बिल्कुल कोई शैतानी नहीं करता है, बहुत अच्छा बच्चा है। और सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मैम ने बोला है Atharba खुद मैम को बोलता है, मैम मुझे टॉयलेट आया, मुझे टॉयलेट जाना है, बाथरूम जाना है, वॉशरूम जाना है। तो दो बार साढ़े छः घंटा उसको स्कूल होता है, तो उसके अंदर वो टू टाइम मैम को, मैम का परमिशन लेके फ्रेंड के साथ फिर उसमें वॉशरूम जाता है। और एक बात मैम ने बताया जे मैं मैम को पूछा है जे किसी से बातचीत करता है, तो बोल रहा है अभी थोड़ा थोड़ा शुरू किया है, जो क्लास का मॉनिटर है उसके साथ भी Atharba फ्रेंड बना लिया है, तो मतलब अभी Atharba को थोड़ा बहुत आया है फ्रेंड बनाना। काफ़ी पेरेंट्स मेरे से पूछती थी Atharba को फ्रेंड बनाना आता है, तो पेरेंट्स नहीं, Atharba को फ्रेंड्स बनाना नहीं आता था। मैं उसको हेल्प करती थी फ्रेंड्स बनाने के लिए। जब भी मेरे घर पे कोई आता था या दूसरे बच्चों के साथ खेलने के लिए मैं लेके जाती थी तो उसको हेलो कराना और मैं बोलती थी ये आपका फ्रेंड है, ये फ्रेंड बनाए, इसके साथ फ्रेंड बनाओ, शेक हैंड करो, इसको हक करो, इसके साथ खेलो, जिसके साथ खेलता है वही फ्रेंड होता है। तो ऐसे करके मैं समझाती थी। जब भी कोई पर ले जाती हूँ, अभी भी अगर पार्क में ले जाओ, कोई पर भी ले जाओ, तो उसको जब खेलने का मन करता है उन लोग के सामने जाके खड़ा हो जाता है, तब मुझे पता लगता है Atharba को खेलने का मन कर रहा है दूसरे लोगों के साथ। तो Atharba को खुद जाके बोल के खेलना या फ्रेंड बनाना नहीं आता है। तो मैं जब बोलती हूँ आपको खेलना है आप जाके बोलो तो उन लोग लेगा, तब जाके बोलता है मुझे खेलने लोगे, तब जाके खेलता है। तो थोड़ा पुश करना पड़ता है। लेकिन स्कूल में मुझे ये बात सुन के बहुत खुशी लगा और इतना खुश हो गया मैं मैम की बात सुन के, जे खुशी की आंसू मैं रोक नहीं पाया। स्कूल में बैठ के ही मैं रो पड़ी। मुझे उम्मीद नहीं था जो मेरा बच्चा साढ़े नौ साल से ऊपर हो गया अभी भी ये काम इतना जल्दी कर पाएगा Atharba, क्योंकि Atharba सीवियर autism था। तो मुझे उम्मीद नहीं था और जे मेरा बच्चा इतना जल्दी कर लेगा। मैंने सोचा था शायद पंद्रह साल तक Atharba कर लेगा, लेकिन अभी इस दो साल लॉकडाउन में Atharba का सोशल कम्युनिकेशन थोड़ा सा पीछे हो गया था। अभी फिर स्कूल जाने लग गए, क्योंकि अभी कम्युनिकेशन उसकी इम्प्रूवमेंट आएगा, इसलिए पेरेंट्स Atharba समझदार हो गया। बिना समझदार की बच्चे को अगर जितना भी आप कोशिश करो तो सोशल कम्युनिकेशन आता नहीं है। पहले एक्टिविटी करके इम्प्रूवमेंट करना पड़ता है, उसके बाद ही सोचना होता है सोशल कम्युनिकेशन कैसे इम्प्रूवमेंट करे। तो मैं पहले सोशल कम्युनिकेशन में ध्यान नहीं दिया। मैं पहले ये नहीं सोचती थी लोगों से मिलाओ, लोगों से बात क्यों नहीं करता है, लोगों को आई कांटेक्ट क्यों नहीं देता है। अरे पहले बच्चे को समझदारी आ जाए, आई कांटेक्ट परफेक्ट हो जाए, उसके बाद ही तो हम प्रैक्टिस करेंगे दूसरे से बात करना, दूसरे के साथ आई कांटेक्ट देना। अगर हमारा बच्चा ट्वेंटी परसेंट इम्प्रूवमेंट किया यार और मैं उम्मीद रखूँ उससे हंड्रेड परसेंट इम्प्रूवमेंट की काम, तो ऐसे नहीं होता है। पेरेंट्स बच्चे को भी टाइम देना होता है। हमारे बच्चे को हमें सम, मतलब समझना है, बच्चे को प्रेशर ज़्यादा नहीं देना। जो बच्चे कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहा है तो कभी नहीं कर पाएगा, ऐसे नहीं है। मैं भी सोचती थी Atharba शायद पंद्रह साल में ये वाला काम करेगा, तो Atharba अभी फ्रेंड्स के जिसके पास साथ बैठता है घर पे आके उसका नाम भी बता सकता है, उसके साथ क्या बातचीत हुआ, वो कोई भी उसके साथ बातचीत करे तो वो आंसर भी दे देता है। खुद से अभी पूछता कम है बातचीत, लेकिन उसके साथ जो भी बच्चा बात करता है आंसर कर लेता है, उसके पास बैठता है, कौन बच्चा उसके साथ कैसे बिहेव करता है वो भी आके बताता है। और एक सबसे खुशी की बात है, Atharba first time writing exam दिया है, वो भी अच्छा से दिया है। मैम ने बोला जो मैम की हेल्प करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी और सारे क्वेश्चन का आंसर करके आया। मैथ और इंग्लिश का इतना अच्छा से किया। अभी और दो तीन एग्ज़ाम उसको बाकी है। तो कल एक हो गया, मंडे को एक हो गया, अभी आज ट्यूसडे को एक हो रहा है और फिर फ्राइडे को एक होगा, तो पांच एग्ज़ाम है Atharba की। तो मैम ने बोला, मैं जब उसके मतलब मैम ने Atharba के हाथ में Atharba को एकदम मैम के साथ में ही बैठाया। मैम ने बोला, मैंने सोचा मुझे हेल्प करना पड़ेगा तो मैं Atharba को अपना साथ बैठाया और मैं Atharba को फास्ट मैंने क्वेश्चन शीट दिया है और दूसरे बच्चे को मैं क्वेश्चन शीट बांटने गया। तो बांट के आके थर्टी फोर स्टूडेंट है Atharba की क्लास में। बांट के आके जब Atharba को समझाने के लिए उसका क्वेश्चन आंसर का शीट लिया तो अब देखा Atharba आधा से भी ज़्यादा काम कर लिया। और मैम ने मुझे बोला है कोई हेल्प करने की ज़रूरत नहीं पड़ा Atharba को, ना क्वेश्चन पढ़ना पड़ा ना समझाना पड़ा, खुद ही क्वेश्चन पढ़ा खुद ही आंसर किया। तो मुझे उम्मीद नहीं था, मैंने सोचा शायद स्कूल जाके वो बैठे रहेगा, क्योंकि स्कूल में वो कैसे बिहेव करता है वो मुझे नहीं पता। घर में मुझे इतना पता है सारे सब्जेक्ट का मैं यहाँ तक Atharba को मैं मतलब प्रैक्टिस करा दिया। क्वेश्चन जैसे पास क्वेश्चन आंसर मैंने उसको याद कराया, उसके बाद मैंने क्वेश्चन लिख दिया, आंसर Atharba खुद अपने आप ही लिखता है। ऐसे प्रैक्टिस मैं अभी करा रही हूँ। ये Atharba को पिछली साल भी नहीं कर सकती थी, पिछली साल भी Atharba क्वेश्चन पढ़ के मुंह पे बोल सकती थी, लेकिन आंसर खुद से बिना देख के लिखना Atharba के लिए बहुत ही डिफिकल्ट था, बहुत ही टफ था। लिखना ही नहीं, मतलब सारे स्पेलिंग गलत करता था, बोल तो लेता था, बीच में से एक लाइन लिख लिया, एक लाइन भूल गया, फिर स्पेलिंग सारे गलत कर लिया। और इस बार मैम ने बोला बहुत अच्छा एग्ज़ाम दो हो गया, बहुत अच्छा दिया और सारे कंप्लीट करके आया Atharba. और मैम ने मुझे खुद बताया और मैम ने बोला अगर मुझे भरोसा नहीं है तो और भी दूसरा बच्चा उस टाइम था क्लास में पेरेंट्स मीटिंग में, तो मेरे को बोला सारे बच्चों से पूछ के देखो Atharba को मैं हेल्प किया क्या नहीं किया। तो दूसरे बच्चों से मैंने जब पूछा, दूसरे बच्चे बोल रहा है नहीं मैम उसको कोई हेल्प नहीं किया, Atharba खुद ही एग्ज़ाम देता है, खुद ही ब्लैक बोर्ड कॉपी करता है और हम लोग से खुद ही पूछ के मैम से पूछ के बाथरूम जाता है हम लोग के साथ। और हम अगर कुछ पूछे बच्चे को कुछ पूछे तो Atharba आंसर भी करता है। और मैम ने और एक बात मुझे बताया जे Atharba आ, मैंने पूछा जे मैम अगर आप फाइव क्वेश्चन आंसर लिखाते हो Atharba को, मैं वो थ्री लिख के आता है घर पे, ब्लैक बोर्ड कॉपी करके आता है। तो मैंने Atharba को बोलती हूँ Atharba आपने कितना लिखाया मैम ने, तो Atharba बोलता है फाइव लिखाया। तो आपने थ्री क्यों लिख के लेके आया? बोल रहा है मामा मैं फिनिश नहीं कर पाया, मैम ने रेस कर दिया। तो मैं Atharba को अभी सिखा रही हूँ जे मैम को अब बोलोगे मैम मेरा राइटिंग फिनिश नहीं हुआ, प्लीज़ रुक जाइए, वेट कीजिए, अभी रेस मत कीजिए। ये प्रैक्टिस मैं करा रही हूँ, शायद एक दो साल में ये भी सीख जाएगा। तो मैम को मैंने बोला है जो Atharba को ब्लैक बोर्ड पूरा कॉपी करना नहीं आता है, आधा करके लेके जाता है, आधा कर नहीं पाता है। मैम ने बोला ये नॉर्मल बात है, दो चार बच्चा है जो ब्लैक बोर्ड कॉपी एकदम पूरा पूरा जो हम कराता है वो कर लेता है, बाकी बच्चे सारे ऐसे ही है, जो नॉर्मल बच्चा है वो भी ऐसे दो तीन क्वेश्चन आंसर लिख लेता है, क्योंकि उन लोग लेजी ढीला लिखता है, मतलब फास्ट फास्ट नहीं राइटिंग कर पाता है, आधा से भी ज़्यादा बच्चा ऐसे है। तो मैंने बोला जे मैम मैं मैं सोचती हूँ हमेशा मेरा बच्चा स्पेशल है, इसलिए शायद थोड़ा लेजी राइटिंग करता है, तो इसलिए शायद वो ब्लैक बोर्ड कॉपी कर नहीं पाता है। मैम ने बोला नहीं ये नॉर्मल बच्चा भी ऐसे ही है, तो जब बच्चे धीरे धीरे बड़ा होता है इसके हिसाब से उसको राइटिंग में स्पीड आता है। और मैं तो घर पे प्रैक्टिस करा रही हूँ, उसको हाथ पकड़ के भी मैं सिखाती हूँ, ऐसे लिखो जल्दी, ऐसे लिखो जल्दी। तो मैं हाथ पकड़ के जब जल्दी लिखा देती हूँ तो दो सेकंड के लिए वो जल्दी लिख लेता है, उसके बाद फिर थोड़ा स्लो हो जाता है, मतलब राइटिंग करता है, रुकता नहीं है लेकिन स्लो राइटिंग करता है, तो इसलिए पूरा ब्लैक बोर्ड कॉपी करके नहीं लेके आता है। मैम ने बोला नॉर्मल बात है, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, बाकी बच्चे भी ऐसे ही करता है, दो चार बच्चे हैं जो पूरा कंप्लीट कर लेता है जिसको स्पीड ज़्यादा है। तो बाकी जो काम है वो मैम हेल्प करता है। मैम को अगर मैं मैसेज भेजती हूँ जो ये Atharba करके नहीं लेके आया तो Atharba मैम ने मुझे व्हाट्सअप कर देता है, उसके बाद Atharba घर पे नोटबुक में बैठ के राइटिंग कर लेता है। और क्वेश्चन आंसर भी बहुत जल्दी अभी याद करना सीख गया, पहले बहुत ही मुश्किल था क्वेश्चन आंसर याद करना, वो मैं सोच भी नहीं सकती थी जब मेरा बच्चा को भी क्वेश्चन और आंसर याद करके तीन चार लाइन का आंसर खुद लिखेगा। लेकिन मैंने देखा काम करते रहोगे तो हमारा बच्चा भी बहुत कुछ कर लेता है। तो Atharba अभी क्वेश्चन पढ़ के आंसर तीन चार लाइन की बिना देख के लिख भी सकता है और मुझे बता भी सकता है। और एक बात है, मैम ने जो बोला है, बोला जो प्रिंसिपल है Atharba की स्कूल की, वो भी बहुत तारीफ़ करता है Atharba की, बोलता है बहुत अच्छा बच्चा है, नॉर्मल बच्चों से भी शरीफ है और बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत अच्छा बच्चा है, मतलब वो किसी को परेशान नहीं करता है, एक जगह में बैठे रहता है अपना जगह पे, तंग नहीं करता है, परेशान नहीं करता है, होई हुल्ला मतलब फालतू बोलना। जैसे मैंने पूछा Atharba घर पे जैसे अभी उसको थोड़ा सा बिहेवियर की प्रॉब्लम आ गया है बुखार के बाद, जैसे Atharba ने मैं कुछ बोलती हूँ तो मेरे बात रिपीट करता है, तो मैंने स्कूल में पूछा, बोल रहा है नहीं वो किसी का बात रिपीट नहीं करता है। मैं एक भी Atharba से पूछती हूँ, Atharba फ्रेंड आपको जब कुछ पूछता है आप फ्रेंड का बातें रिपीट करते हो? बोलता है नहीं मैं स्कूल में रिपीट नहीं करती हूँ, मैं घर पे मामी की बात रिपीट करती हूँ। तो स्कूल से मुझे इतना अच्छा कोई शिकायत नहीं आया, इतना तारीफ़ किया, ये फर्स्ट टाइम Atharba की इतना तारीफ़ मैंने सुना, क्योंकि ये इसके लिए मुझे बहुत मेहनत भी करना पड़ा और बहुत वेट भी करना पड़ा। मैं ये नहीं सोचती थी तीन चार साल, छः साल, सात साल, साढ़े सात साल, आठ साल तक मैं सोच भी नहीं सकती थी जो कोई टीचर मेरे बच्चे को तारीफ़ करेगा और ये सारे काम करके आएगा। और मैडम ने और एक बात बोला, Atharba अपना बैग भी खुद पैक करता है, लंच बॉक्स ओपन करके खाना खा के सारे अपना बुक, किताबें, नोटबुक, पेंसिल सब कुछ खुद पैक करता है। पहले मैडम करके देती थी, साढ़े सात साल तक जब स्कूल गया था उस टाइम भी मैडम उसको बैग पैक करके देती थी, खाना भी उसको निकाल के मैडम देती थी, कभी-कभी मैडम खिला भी देती थी। तो साढ़े सात साल तक जब कोरोना वायरस में वायरस की फास्ट।
जो हुआ था, लॉकडाउन हुआ था, उस टाइम तक Atharba ऐसे ही था। और साढ़े सात साल में भी मेरा बच्चा पैंट में टॉयलेट करके स्कूल से आता था। जब भी मैं इसको पिक करने जाती थी, गेट से निकालती थी Atharba को अंदर, जब भी मैं लेने जाती थी तब भी देखता था मेरे बच्चे का पैंट गीला हुआ है, तो वो पूरा मतलब भीगा हुआ रहता था। तो टॉयलेट पॉटी बोलना और कंट्रोल करना भी स्कूल में नहीं आता था, लेकिन घर में कंट्रोल हो गया था। तो और अभी मेरा बच्चा साढ़े सात, साढ़े आठ, साढ़े नौ साल में, अभी दो साल बाद जब स्कूल जा रहा है तब मेरा बच्चा इतना अच्छा से कर रहा है। तो पेरेंट्स आप लोग भी एक्टिविटी करते रहिए, मेरा हर एक एक्टिविटी फॉलो कीजिए। ये सारे काम करके अगर मेरा बच्चा इम्प्रूवमेंट किया तो आपका बच्चा क्यों नहीं करेगा? मैं इतना ज़्यादा टाइम अगर Atharba को दे सकती हूँ तो आप लोग क्यों नहीं दे पाओगे? आप लोग भी दे पाओगे। और ज़्यादा टाइम एक्टिविटी करने की ये मतलब नहीं है हमेशा बच्चे को भगाते रहो, रन कराते रहो, दौड़ कराते रहो। दो घंटा मैंने Atharba के साथ हाइपर एक्टिविटी करती थी, बाकी टाइम जैसे लेट लेट के उसके साथ बोलना, बैठ के fine motor skill, imitation skill का एक्टिविटी, कभी उसको थोड़ा सा प्यार किया, कभी गोदी में उठाया, कभी कुछ खाने दिया, ऐसे कर कर के बहला के फुसला के प्यार से गोदी करके, किस करके, हक करके, ऐसे कर कर के फिर मैंने उसके साथ एक्टिविटी कराया था। शुरू में बहुत मुश्किल होता है, शुरू में कितना मुश्किल होता है उसका वीडियो भी मैं एक वीडियो में अपलोड करूँगी। तो कितना देर लगा था Atharba को मेरे लाइन पे, ट्रैक पे लाने के लिए। तो आज मेरे मुझे मतलब इतना भरोसा हो गया जो Atharba School में जाके आगे और भी अच्छा करेगा। अभी भी जो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है भगवान करे वो भी सॉल्व हो जाए और मतलब मैं Atharba के साथ दे पाऊँ, Atharba को मैं हर एक चीज़ सिखा पाऊँ। आप लोग भी दुआ कीजिए मेरे लिए, Atharba के लिए। मैं हमेशा दिल से दुआ करती हूँ हर एक बच्चे के लिए, हर एक पेरेंट्स के लिए। हर एक पेरेंट्स मुझे इतना प्यार करता है, इतना सपोर्ट करता है। मैं चाहती हूँ हर एक बच्चा नॉर्मल हो जाए, अपना लाइफ नॉर्मल तरीके से जी पाए। इसके लिए पेरेंट्स आप लोग मेरा एक्टिविटी प्लीज़ फॉलो कीजिए और बच्चे को एक्टिविटी कराइए, वीडियो देखिए और एक्टिविटी लिख के रखिए। और सुबह उठ के आप अपना घर का काम करके फिर बच्चों को लेके दस बजे तक बैठो और एक्टिविटी शुरू करो, दो बजे तक कराओ, दस बजे से लेके। उसके बाद दो घंटा ब्रेक ले लो, उसके बाद फिर शुरू करो, चार बजे से लेके नौ बजे तक करो। तो ऐसे करते रहोगे तो ज़रूर आपका बच्चा भी इम्प्रूवमेंट करेगा। ये करना बहुत मुश्किल है, लेकिन माँ के पास कोई ऐसे काम नहीं होता है जो मुश्किल है बच्चे के लिए। माँ बच्चे के लिए कुछ भी कर सकता है। अगर मैं कर सकती हूँ तो आप भी कर सकते हो। हर एक माँ के अंदर वो पेशेंस भगवान दे देता है जो माँ कर सकता है, इस दुनिया में कोई नहीं कर सकता है। इसलिए आप लोग सुस्त रहिए, ठीक रहिए, बच्चों में एक्टिविटी कराइए, बच्चे को भी प्यार से काम कराइए, तो आपका बच्चा भी आगे जाएगा, Atharba से भी ज़रूर आगे जाएगा। ये मेरा दिल से दुआ है। और आज यहाँ तक, नेक्स्ट वीडियो में फिर एक्टिविटी के साथ Atharba के साथ आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.